हेलो गाईस हाव यू सो मैंने आपको पहले ही बता दिया है एक वीडियो बना के कि इंडिया में जो बीटेयस का कॉंसर्ट होने वाला है वह आप लाइव कहां पे कैसे देख सकते हो ओके सो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि इंडिया के कितने सिटी में बीट करें तो सबसे पहले आपके पास ही पहुचे आप हमें इंस्टा ट्विक्टर फेस्बुक पे भी फॉलो कर सकते हो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है तो गाईस एस वी आल नो कि जो बीटेयस मेंबर को कॉंसर्ट है वह सौल में स्टाट हो चुका है वह भी एंड दुनिया भर में जो कंट्रीज है ना उन में से कुछ कंट्रीज को सिलेक्ट किया गया है जहां पे बीटेयस के कॉंसर्ट को लाइब दिखाया जाएगा एंड उसमें से एक इंडिया भी है कि वी आर अलगी क्योंकि यह first time है तो इंडियान बीटेयस आमी बहुत भीज़ादा है कि बीटेयस मेंबर का कॉंसर्ट वो इंडिया में देख सकते हैं वेल गाइस मैं आपको बता दू कि पिटेयस मेंबर का जो कोंसर्ट होने वाला है ना वो पीवी आर रिया सिने माज मे के लिए देश चुने गए है ना तो मैं आपको बता दू कि 60 कंट्रीज साथ देश चुने गए हैं जहां पर बीटियस मेंबर्स ता कॉंसर्ट लाइव श्रीमिंग की जाएगी इंडिया में 12 मार्च 2022 को बीटियस मेंबर्स का फर्स्ट कॉंसर्ट लाइव कॉंसर्ट इंडिया के PVR एड़ थिन के द्वज़ें so येस अब आपको बता देती हूं कि इंडिया में पच्ची सिटीज में इस कॉंसर्ट को करवाया जाएगा एन 46 PBR and Cinemas में BTS के Permission to Dance के Concert को Live Streaming करवाई जाएगी इसको Repeat Mode पे शाम के 6 बजे चलाया जागा सेम डे पे, ट्री प्ले किया जाएगा दाईस आप मुझे Comment section में बताओ कि आप में से कितने लोगों ने इस Concert के Ticket को Purchase कर लिया है आप किसी भी City में हो आप गूगल पे जाके Concert के Ticket को Purchase कर सकते हो वहाँ पे आपको दिख जाएगा कौन कौन से City है जहां तक हम Price की बात कर लें तो यह जो Price होगा न यह 1500 से लेके 420, I mean 4200, 4200 तक हो सकता है और यह जो Price है न यह पता है यह PVR and Cinemas पे Depend है तो किसी City का जो PVR and Cinemas की जो Pricing है वो कम होगी किसी की ज़्यादा होगी तो yes, it's depending on them तो guys आप मुझे comment में बताओ कि आपकी वीडियो कैसे लगी Thank you for watching this video and आप वीडियर सिंधी वाले चैनल पे भी जाके देख सकते हो Bye Bye